पहली बारी इस इतने बड़े शो का आयोजन मारवाडी गोडों का हो रहा है और ये तीन से पांच तारिक तक यहां जैपुर के राइस्तान पुलू क्लब के ग्राउंड पे होगा तीन तारिक को इसकी ओपनिंग है जिसमें हम लोग मारवाडी गोडों के ओपर क्योंकि हम उ प्रसाज, टेंड पेगिंग और थोड़ा शो जंपिंग का डिस्प्ले भी होगा और वर्किंग एक्विटेशन का डिस्प्ले फ्रांचेसका और दलीब करन गरोचा जो नाम इनका वर्किंग एक्विटेशन का है गोडों का वो भी उसका भी एक म्यूजिक के साथ है उसका एक साल से लिये के दो साल और फिर उसके मेल फीमेल और लंच के बाद में जो कोल्ट हैं जो दो से चार साल के उनका मेल और फीमेल का कॉंपोटिशन होगा रिंग के अंदर वो अपना डिस्पले करेंगे जजिज उसका फैसला करेंगे और उसके बाद में पाच तारिक को सुबह हमारा जो होगा वो होगा स्टेलियन्स और गोडियों का मेर का और साथ-साथ उसके डिस्पले और लंज के बाद में हमारा closing ceremony होगा यह हमारा program है और एक और दो तारिक को judges clinic हैं उस judges clinic के अंदर जो भी judge बनना चाहते हैं उनको examination देना पड़ेगा practical और रिटन और जो सिर्फ attend करना चाहरे हैं जज़ बनने के लिए नहीं पर वह confirmation समझना चाहरे हैं सीखना चाहरे हैं वह seminar अटेंड उसमें एक और दो तारिक को कर सकते हैं मैं सब्सक्राइब करने हो कि वह हमने इंट्रोडूश नहीं किए वह हमारे पहले से दो-तिन सॉसाइटी यहांद यह चल रही है करHa those are करते हैं और एक और सोसाइटी है दोनों सोसाइटी यास सोसाइटी वो चिप को अपने अपने रिस्टेड होर्सेज में लगा रही है इनका फंक्शन ही होता है कि वो एक डिस्टल चिप है वो उनके गर्दन पर यहां पर इंजेक्ट कर देते हैं थ्रू कॉलिफाइड कोड़ होता है वो नंबर होता है वेनेवर वेनेवर यू एप्लाई आप माइक्रोचिप रीडर डाद इस पेस्ट नंबर अफ एट कोड़ सो यू नोगा इस इस यह किया कुछ सर्वे किया तो उसका पतागरने में सरकार को भी आसानी होगी तो इस प्रोग्रेसिव थेंग अभी इट हैस स्टार्टेट फॉर सम टाइम लेटर ओन इसके जो बड़े बड़े इफेक्ट्स हैं वो दीखने को मिलेंगे इसके आगे क्या कुछ और फायदे हो सकते हैं जी हां इसके फायदे सबसे पहली बात तो यह है कि एट विल हैल्प यू इन नोइंग हामेनी होसे कि सब्सक्राइव करने से बहुत आसान हो जाता है लों के लिए जानना तो सरकार के यह आसान हो जाता है क्योंकि सरकार के पास अभी ऑथेंटिक सेंस्स डेटा नहीं है लेकिन जब यह चिप भविश्य में जब सारे घोड़े को लग जाएगा तो फिर एकदम मेजी हो उसने इलाज करवा लिया लेकिन वो उसको कैसे अडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा होस था लेकिन जब वो चिप होगी ना सब के पास तो वो बहुत इसली अडेंटिफाई हो जाएगा और फिर वो डिजीज मोनेटरिंग में बहुत काम है देवेश कुमार सिंग मैं होस4um.com काम की वेबसाइट चलाता हूँ यह घोडों के लिए है इसमें अभी तक क्या है कि कोई भी ऐसा डिस्टल प्लाटफॉर्म नहीं है जो कि यूनिफॉर्मली और गनाइजड वे में घोडों की दुनिया को एक क्लासिफाइड धंग से दिखाने का काम करें इसमें घोडों का क्लासिफाइड इन्फस्टर मेशन है जितने शोस हैं शोस की यह चाहते हैं की जयपूर में कौन-कौन से घोड़े वाले है अगर ूगो खोजना चाहें तो उनकी लिस्ट का कोई अभी तक कहीं भी ऑफनिक सोस नहीं है तो यह सारी चीज हो उसमें इंक्र O programmes हो रही है सब्सक्राइब करते हैं, तो यह गौर्णमेंट नहीं लगाती है, संस्थाइं ही लगाती है, वो एक नंबर के साथ, वो यूनिक नंबर के साथ लगाती है सब्सक्राइब करते हैं, तो यह गौर्णमेंट सर्विस करता था, फिर मैंने कोरोना के समय वियरेस लिया, और वियरेस लेते समय यह हुआ कि वियरेस लेकर अपने लिए क्या करूँगा, तो दो घोड़े खरीदने थे, च्योंकि मैं बच्पन से घोड़ों का शौक था, ले पूरा नहीं हुआ था, अब घोड़ों के लिए मैंने इंटरनेट देखना शुरू किया, कोरोना का समय था, तो मैंने देखा कि वहां पर यह बहुत है, हेजी है, एंबिगर्स है, तो मुझे समझ मैं कि इसमें एक स्कोप है, इस फिल्ड को और इनाइस करने का, वहां से आ इसको तो हमने पहले लॉंच कर दिया, जो पहला प्रोजेक्ट है, वो अब लॉंच होगा, तो यह घोड़ों का है, वो डेमोक्रासी का है, तो वो भी अभी एक दो महिने में हमारा लॉंच होगा, तो यह सब वहीं से घोड़े रखने है, इस शौक के वो जैसे, मार्केट क को देखा तो समझ मैं कि ऐसी चीज क्या हो शक्ता है, तो फिर हमने ऐसा एक प्लाटफॉर्म तैयार कर दिया, जी, थैंक यू.